Hello guys, welcome to the illegalhacker7. तो दोस्तों कैसे हो आप सब? तो दोस्तों हम यही दुआ करते हैं कि आप सब हमेशा खुश रहे। तो दोस्तों, दोस्तों हम रोज़ की तरह आप लोगों के लिए हम एक और नया जो ट्यूटोरियल है, जो नया जो वीडियो है वो हम लेके आए हैं, जो एकदम इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों आप रोज़ बोलते हो कि, कि हमें जो डोंगल reverse engineering है उसके बारे में बताओ, डोंगल क्या होता है, किस तरह से आप डोंगल को रिवर्स कर सकते हो। तो यह सारी की जो सारी जो आप लोगों की जो क्वेश्चंस है, ठीक है, उनका सबका आंसर, सबका जो रिप्लाई है वो आज आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। आपको पता है कि हमारा जो The illegalhacker7 ने reverse engineering जो चैनल है वो यूट्यूब पे काफ़ी दिनों से चल रहा है, मतलब इसको एक साल हो गया होगा और इस पर लगातार जो reverse engineering के जो वीडियो वगैरह वो आते रहते हैं। दोस्तों मैं यूट्यूब पे वीडियो इसलिए नहीं बनाता क्योंकि यूट्यूब मेरे जो, जो चैनल है उस पर बार बार स्ट्राइक मार देता है, जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ और क्या पता कब ये चैनल डिलीट हो जाए उसका कुछ पता नहीं है। ये यूट्यूब की जो पॉलिसी है उसके अनुसार अपन फिलहाल नहीं चल, नहीं चला रहे। तो चलो इसको तो आप छोड़ो। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए जो नई नई जो इन्फॉर्मेशन है वो सर्च करके सर्च करते रहता हूँ और जो, जो भी, जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे को अच्छी लगती है कि ये इन्फॉर्मेशन अपने भाई लोगों के साथ शेयर करना चाहिए तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो इसीलिए दोस्तों मैं आज आप लोगों के एक, आप लोगों के लिए एक नई चीज़ लेके आया हूँ, जिसमें आप क्या कर सकते हो कि आप जो डोंगल होता है उसके बारे में आप जान सकते हो, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इस वीडियो में डोंगल reverse engineering सीख जाओगे, लेकिन अगर इसकी पूरी सीरीज आएगी यूट्यूब पे कि किस तरह से आप डोंगल को क्रैक कर सकते हो, तो उससे आप डोंगल को क्रैक करना आप सीख जाओगे, ये मैं गारंटी के साथ आपको कह सकता हूँ, ठीक है। तो इसका जो डोंगल reverse engineering है इसका कोर्स भी आने वाला है, जिसमें आपको ये सिखाया जाएगा कि डोंगल को आप किस तरह से रिवर्स करके आप जो सॉफ्टवेयर है उसका आप डोंगल protection बाईपास कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको सिखाई जाएगी और आज के वीडियो में आपको ये चीज़ सिखाई जाएगी कि डोंगल क्या होता है, कितने टाइप का होता है, डोंगल यूज क्यों करते हैं। बहुत सारे सॉफ्टवेयर है सिक्योरिटी के जो सॉफ्टवेयर को सिक्योरिटी प्रदान करते हैं या पायरेसी से बचाते हैं या reverse engineering से बचाते हैं, तो फिर डोंगल ही क्यों यूज करते हैं, ठीक है। और डोंगल कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। डेवलपर का, डेवलपर डोंगल ही क्यों यूज करते हैं, डोंगल ही क्यों चूज करते हैं, ठीक है। तो ये सारी जितनी भी जो चीज़ें हैं इनका जो आंसर है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने आप लोगों के लिए एक जो पीडीएफ है वो मैंने आप तैयार किया, ठीक है।
अभी जो मैं पीडीएफ आपको जो शेयर करूंगा वो आपको इंटरनेट पर मिल जाएगा, ठीक है, कहीं ना कहीं इसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो मैंने इंटरनेट से सर्च मार के और एक एक जो इन्फॉर्मेशन है उसको मैंने इकट्ठा करके मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं पीडीएफ के पीडीएफ क्यों बना रहा हूँ, ताकि आप लोग उसको पढ़ सके, जान सके और कुछ नॉलेज मैं बता रहा हूँ उससे आप ले सके, ठीक है। और बाकी मैं इस पर पूरा सीरीज लाने वाला हूँ Dongle Reverse Engineering का, तो आप फिर भी उससे सीख जाओगे। तो ठीक है, अपन चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली डोंगल होते क्या है, ठीक है, डोंगल किस तरह से काम करते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे कि कोई भी सॉफ्टवेयर है, ठीक है, कोई भी सॉफ्टवेयर है, जैसे कि आपको पता है कि हमारे जो चैनल है उस पर बहुत सारे सॉफ्टवेयर अपन ने क्रैक किए, हमारे कोर्सेज में भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर अपन ने क्रैक किए। तो सॉफ्टवेयर क्रैक क्यों करते हैं हम, ठीक है, क्यों करते हैं सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर क्रैक? तो सॉफ्टवेयर क्रैक करने का जो मेन जो पर्पज है, मेन जो रीजन है, वो ये कि आप उस सॉफ्टवेयर की जो जितने भी जो फीचर्स है वो आप फ्री में यूज कर सको, ठीक है, इसीलिए आप सॉफ्टवेयर क्रैक करते हो, ठीक है, और उसका कोई पर्पज नहीं है, ठीक है। और दूसरा जो सबसे बड़ा जो रीजन है वो ये कि आप सॉफ्टवेयर लोगों की नीड के लिए करते हो, क्योंकि लोग आपके पास आते हैं, आपसे सॉफ्टवेयर क्रैक करवाते हैं और उसके बदले आपको कुछ पे करते हैं, तो आप पैसों के लिए भी सॉफ्टवेयर क्रैक करते हो। ये दो मेन रीजन है जिनकी वजह से आप सॉफ्टवेयर क्रैकिंग सीखना चाहते हो, ठीक है। तो दुनिया में बहुत सारे सॉफ्टवेयर है, ठीक है, और बहुत सारे सॉफ्टवेयर कुछ ओपन सोर्स है और कुछ सिक्योरिटी बेस है, तो उनमें सिक्योरिटी लगाई जाती है सॉफ्टवेयरों में, ताकि आप उनको बिना पे किए आप उनको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो उनमें लाइसेंस सिस्टम होता है जिससे आप क्या करोगे, डेवलपर से लाइसेंस लोगे और उसके बाद में आप डेवलपर को पे करोगे और डेवलपर उसके बदले आपको की देगा, और की आप जैसे ही सॉफ्टवेयर में इंटर करोगे आपका सॉफ्टवेयर लाइसेंस्ड हो जाएगा। तो ये चीज़ें तो हो गई आपके डिजिटल डिजिटल सिक्योरिटी, ठीक है। आप जैसे की डालते हो, आप लाइसेंस की डालते हो, या फिर आप बोल सकते हो आप पासवर्ड डालते हो, आप रजिस्ट्रेशन की डालते हो, तो ये क्या काम करता है कि ये आपके सॉफ्टवेयर को रजिस्टर करता है और सारे जो फीचर्स है उनको ऑन कर देता है, जिससे आप सारे सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो, सॉफ्टवेयर के फीचर्स आप यूज कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको की पता है या फिर आप की को बाईपास कर सकते हो तो भी आप सॉफ्टवेयर के सारे फीचर्स यूज कर सकते हो। तो ये ये होती है reverse engineering, ठीक है। ये क्रैकिंग का जो जो टॉपिक है वो हो गया।
अब आप जितने भी अभी तक, अभी तक आपने जितने भी सॉफ्टवेयर देखे, आपने सॉफ्टवेयर क्रैक किए, आपने सॉफ्टवेयर सिक्योरिटी बाईपास की, वो सब चीज़ें आपने क्या किया, वो सब चीज़ आपने डिजिटल की, ठीक है। आप डिजिटली, अ, जो की है वो आपने बाय किया होगा, आपने reverse engineering किया होगा, आपने क्रैक करके की, की को बाईपास किया होगा। तो ये सारे चीज़ आपने क्या किया, या आपने लाइसेंस सिस्टम को बाईपास करना, अ, के लिए किया, ठीक है। तो reverse engineering एक बहुत बड़ा फील्ड है, बहुत बड़ा आप इसको जोन क-, कह सकते हो, जिसमें एक सॉफ्टवेयर की जो लाइसेंस की है उसी को ही बाईपास करना नहीं होता। एक्चुअली, अ, सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर बहुत ही तरह के होते हैं, सॉफ्टवेयर बहुत तरह के सिक्योरिटी यूज करते हैं। तो आप, अ, आपको reverse engineering zero to advance level की आनी चाहिए। मेरा कहने का मतलब है कि आपको reverse engineering, अ, हर तरीके आनी चाहिए, ठीक है। आपके पास चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर हो उसकी आपको reverse engineering आनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ ही मैं बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा डोंगल के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि अगर आपने, अ, reverse engineering सीख रखा है, आप सीख रहे हो मेरे से, ठीक है, आप मेरे कोर्सेज से सीख रहे हो, मेरे से सीख रहे हो, मेरे यूट्यूब से सीख रहे हो, या फिर कहीं इंटरनेट से अदर रिसोर्स से आप सीख रहे हो, बहुत बढ़िया बात है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप reverse engineering आपने सीख ली है, ठीक है, तो ये अगले 20 सालों तक आपके मेथड काम करेंगे, ठीक है। क्योंकि reverse engineering के जो मेथड है वो फिक्स होते हैं, बस उनमें protection का जो मेथड है वो अलग हो जाता है, क्योंकि आपको पता है जिस, जिस तरह नए सॉफ्टवेयर आते हैं उसी तरह नए protection भी आते रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको समझाना चाहता था। अब बात करेंगे अपने मेन टॉपिक के बारे में, जिसका अपन बोलते हैं डोंगल, ठीक है। देखो, एक डोंगल आप एक यूएसबी मान सकते हो, एक एलपीटी मान सकते हो, या फिर एक हार्डवेयर की मान सकते हो, ठीक है। एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ अपने जो सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। मैं आपको एक जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उसमें मैं आपको नहीं लेके जाता हूँ, मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ कि एक्चुअली डोंगल, डोंगल जिस प्रकार आप, अ, सॉफ्टवेयर बाय करते हो तो आप रजिस्ट्रेशन की डालते हो। अब आप जो रजिस्ट्रेशन की डालते हो वो आपकी हो गई डिजिटल की, ठीक है। आप जैसे 1 2 3 4 डालते हो आपकी डिजिटल की हो गई, ठीक है। उससे, अ, सॉफ्टवेयर सिक्योर होता है। लेकिन कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे भी है जिन सॉफ्टवेयर में हार्डवेयर की यूज होती है, ठीक है, मतलब ऐसी की जिस जो डिजिटली नहीं होगी, ठीक है, जिसको अपन, जिसको अपन देख सकते हैं, अपन उसको हाथ में ले सकते हैं और क्या कर सकते हैं, अपन उसको हाथ में लेकर अपन उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है।
तो हार्डवेयर की का मतलब हो गया कि एक सेपरेट हार्डवेयर हो गया, ठीक है, एक सेपरेट हार्डवेयर हो गया और उस हार्डवेयर में उस सॉफ्टवेयर की protection की है, ठीक है। और आप जैसे उस हार्ड हार्डवेयर को अपने कंप्यूटर के साथ अटैच करोगे तभी वो सॉफ्टवेयर चल पाएगा, ठीक है। तो इसे बोलते हैं हार्डवेयर की या फिर हार्डवेयर डोंगल, ठीक है। अब हार्डवेयर की का मतलब क्या हो गया कि एक छोटा सा सिस्टम हो गया जो एक हार्डवेयर बेस में बना हुआ है, ठीक है। जिस प्रकार आपके पास माउस है, कीबोर्ड है, ठीक है, ये क्या, ये हार्डवेयर है। आप जैसे इनको अपने पीसी में अटैच करोगे तो उसके बाद में क्या करेगा, ये सारे काम करने स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। इसी तरह एक जो डोंगल होता है वो आपका जिस प्रकार आपका पेन ड्राइव होता है, ठीक है, आपका पेन ड्राइव होता है, आप पेन ड्राइव जानते हो, ठीक है, आप जो जिसमें आप मेमोरी कार्ड डालते हो, ठीक है, यूएसबी, जो यूएसबी वाला होता है, ठीक है, उसी उसको भी आप जानते हो, ठीक है। तो एक पेन ड्राइव, जिस प्रकार का पेन ड्राइव होता है, पेन ड्राइव में आपका डेटा स्टोर करते हो, ठीक है, इसी तरह सेम टू सेम इसी तरह का आपका एक डोंगल होता है जिससे अपन बोलते हैं हार्डवेयर की या फिर यूएसबी डोंगल, ठीक है, जो आपके पीसी में यूएसबी का जो पोर्ट होता है उसी में वो लगता है, ठीक है, और उसी के द्वारा वो क्या करता है, सॉफ्टवेयर को सॉफ्टवेयर को चलाता है। अब ये काम किस तरह से करते हैं और कैसे ये सॉफ्टवेयर को रजिस्टर करते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि जिस प्रकार आप सॉफ्टवेयर को रजिस्टर करते हो तो आपको क्या चाहिए, एक की चाहिए, और की की जैसे आप डालते हो तो सॉफ्टवेयर आपका रजिस्टर हो जाता है, ठीक है। इसी तरह आप जब सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो तो वो बोलता है कि हार्डवेयर की नॉट फाउंड या डॉग नॉट फाउंड। डॉग का मतलब है कि डोंगल नॉट फाउंड, ठीक है। अब सॉफ्टवेयर ओपन क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है, सॉफ्टवेयर ओपन इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर पहले सिक्योरिटी चेक करेगा कि भाई आपने अगर ये सॉफ्टवेयर लिया है तो बाई किया है या कहीं से उठाया है या फिर आपने ओपन सोर्स साइट से कहीं डाउनलोड किया है, ठीक है, तो वो चेक करेगा। तो अगर आपके पास हार्डवेयर की का कोई डोंगल है तो आप जैसे अपने पीसी में लगाओगे उस यूएसबी पोर्ट में तो वो चेक करेगा अपना डेटा कि मैं जो मेरा जो रजिस्टर्ड डेटा है जो वो डोंगल में स्टोर है कि नहीं है, ठीक है। तो ये अगर आपके पास डोंगल नहीं है वो सॉफ्टवेयर ओपन नहीं होगा, वो आपको मैसेज देगा डोंगल डॉग नॉट फाउंड या हार्डवेयर की नॉट फाउंड, ठीक है। अब डोंगल करता है क्या, ठीक है, डोंगल के अंदर कुछ बाइट का जो डेटा है, डोंगल के अंदर जिस प्रकार आपके पेन ड्राइव में मेमोरी होती है, स्पेस होती है, स्टोरेज होती है, उसी तरह जो डोंगल है, जो डोंगल डिवाइस है उसमें भी कुछ ए, कुछ जो आप मान सकते हो केबी का, ठीक है, कुछ केबी का कुछ एमबी का स्टोर स्टोरेज होता है, जिसमें आप क्या कर सकते हो, जिसमें आप जो डोंगल के जो डेटा है, जो सिक्योरिटी डेटा उसको आप स्टोर कर सकते हो, ठीक है। अब ये जो डोंगल वो क्या करता है कि आप जैसे डोंगल को यूएसबी अपने जो लैपटॉप है उनमें आप इंसर्ट करोगे, ठीक है, लगाओगे, और उसके बाद में आप सॉफ्टवेयर को जब ओपन करोगे तो सॉफ्टवेयर क्या करेगा, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर हार्डवेयर की चेक करेगा कि भाई मेरे को चलाने के लिए कुछ जो सिक्योरिटी यूज हो रही है नहीं हो रही है, ठीक है, यूजर ने सॉफ्टवेयर को बाय किया है या नहीं किया। तो सॉफ्टवेयर क्या करेगा, उस डोंगल से कुछ डेटा आइडेंटिफाई करेगा, ठीक है, ठीक है, क्योंकि उस डोंगल में उसी सॉफ्टवेयर का सिक्योरिटी का कुछ डेटा स्टोर है और वो उस डोंगल के अंदर जाके आइडेंटिफाई करेगा कि भाई मेरे मेरे को चलाने के लिए कुछ जो बाइट की जो वैल्यू है उसमें है कि नहीं है, ठीक है। तो डोंगल के अंदर उसी सॉफ्टवेयर की वैल्यू है, तो इससे क्या होगा कि डोंगल और सॉफ्टवेयर के बीच की वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। अब जब की वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद अपना सॉफ्टवेयर चल जाता है। लेकिन जैसे आप डोंगल को निकालोगे तो क्या होगा, तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो अपने आप बंद हो जाएगा, वो सॉफ्टवेयर आपका चलेगा नहीं, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला था, ठीक है। बाकी यहाँ पे एक फुल जो जो डोंगल है उसके बारे में बताया गया है, तो ये चीज़ आप खुद पढ़ लेना। मैं तो मैंने तो इसको पढ़ लिया, अगर मैं इसको बोल बोल के बताऊंगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आप इसको ट्रांसलेट करोगे तब आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब बात करेंगे डोंगल कितने प्रकार के होते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि डोंगल जो डोंगल की सिक्योरिटी लगाते ही क्यों है, ठीक है। अब देखो भाई, जो डोंगल डिवाइसेज है वो बहुत महंगी आती है, ठीक है, वो आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट कहीं भी, भी ऑनलाइन शॉपिंग पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब डोंगल तो आपको मिल जाएगा, ठीक, लेकिन आप आपने अगर छोटा सॉफ्टवेयर बनाया तो आप क्या करोगे डोंगल को लेके, ठीक है। ये तो आपका जितना आपका सॉफ्टवेयर सेल नहीं होगा उस उतने पैसे में तो आपका एक डोंगल आएगा, ठीक है। तो डोंगल यूज कहाँ होता है, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा। अब अगर आपका छोटा सॉफ्टवेयर, आप छोटे सॉफ्टवेयर डोंगल से आप उसका डोंगल बेस सिक्योरिटी लगाना चाहते हो तो वो आप लगा सकते हो, कोई दिक्कत दिक्कत नहीं है, लेकिन वो आपको महंगा पड़ेगा, क्योंकि आपका जितना रुपए का जो सॉफ्टवेयर सेल नहीं होगा उससे ज़्यादा पैसे तो आपके एक डोंगल खरीदने के लग जाएंगे। तो डोंगल एक्चुअली जो बड़े बड़े जो सॉफ्टवेयर होते हैं, जो जो लाखों में होते हैं, ठीक है, जिनके चार पाँच लाख रुपए होते हैं पर सॉफ्टवेयर, पर यूजर के, पर यूजर सॉफ्टवेयर अगर चार पाँच लाख रुपए होते हैं, और उनको अगर क्रैक होने से बचाने के लिए, उनको सिक्योरिटी देने के लिए एक्चुअली जो डेवलपर होते हैं वो यूज करते हैं। क्योंकि अगर मान लो कि पाँच लाख रुपए का एक सॉफ्टवेयर आ रहा है और उसके लिए पाँच सौ रुपये का एक डोंगल आ रहा है, तो भाई क्या फ़र्क पड़ता है पाँच सौ और पाँच लाख में, ठीक है। जहाँ वो पाँच लाख का सॉफ्टवेयर बना रहा है तो वो वहाँ पे पाँच पाँच सौ रुपये भी उसमें लगा सकता है, ठीक है। तो डोंगल जो बड़े बड़े जो सॉफ्टवेयर है उनको सिक्योरिटी देने के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे भाई डोंगल के बारे में तो हम समझ गए कि डोंगल एक यूएसबी की की तरह होता है, अपने पीसी में अपन जैसे इंसर्ट करेंगे अपना सॉफ्टवेयर चल जाएगा, ठीक है। अब बोलोगे भाई ये काम कैसे करता है, तो ये काम इस तरह से करता है जिस तरह से आप अपने पेन ड्राइव में फोटो वगैरह स्टोर करते हो, ठीक है, फोटोज, म्यूजिक, वीडियो वगैरह आप स्टोर करते हो। आप जैसे पेन ड्राइव लगाते हो तो आप क्या कर सकते हो, पेन ड्राइव की सारी चीज़ें, सारी फाइलों को आप एक्सेस कर सकते हो, अपने लैपटॉप में देख सकते हो। इसी तरह से जो ये आपका डोंगल होता है, ठीक है, डोंगल में भी सॉफ्टवेयर की सॉफ्टवेयर की कुछ जो बाइट का जो डेटा है वो इस जो आप डोंगल बोल सकते हो, जो चिप बोल सकते हो, उसमें स्टोर होता है, ठीक है। और ये जो सॉफ्टवेयर अपन जब ओपन करते हैं तो वो आइडेंटिफाई करता है, वो उसको कॉलिंग करता है, ठीक है, कॉलिंग करता है कि भाई तेरे पास मेरे को चलाने के लिए जो सिक्योरिटी डेटा है कि नहीं, तो ये डोंगल उसको भेजेगा अपना डेटा कि भाई मेरे पास ये डेटा है, इससे अगर तू चलता है तो आ, तो मेरे पास सही डेटा है, ठीक है। तो उसका सॉफ्टवेयर चल जाता है। तो क्या होता है कि उस डोंगल में जो डेटा है वो आइडेंटिफाई और की वेरिफिकेशन हो जाता है, ठीक है। तो अब डोंगल कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो यह चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो डोंगल दोस्तों बहुत प्रकार के होते हैं, क्योंकि हर फील्ड में, हर सॉफ्टवेयर में जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उस उसके अनुसार डोंगल यूज किए जाते हैं। जिस प्रकार आपका सी शार्प हो गया उसके लिए अलग अलग डोंगल होगा, इस तरह से अलग अलग लैंग्वेज के लिए अलग अलग डोंगल यूज होता है, ठीक है। अब डोंगल भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका यूएसबी टाइप का डोंगल, ठीक है, यूएसबी टाइप का जिस प्रकार आपका पेन ड्राइव होता है उसी तरह से आपका यूएसबी डोंगल होता है जो आपके लैपटॉप में यूएसबी पोर्ट में इंसर्ट किया जाता है। एक होता है आपका एलपीटी या फिर पैरेलल, ठीक है, एलपीटी या फिर पैरेलल जो जो डोंगल होते हैं वो आपके एलपीटी और पैरेलल पोर्ट में लगाए जाते हैं। अब ये क्या होता है, ये जिस प्रकार आप अपने पीसी में, ठीक है, आप अपने पीसी में वीजीए केबल लगाते हो, ठीक है, सीपीयू में, सीपीयू में वीजीए केबल लगाते हो और सीपीयू टू आप अपने मॉनिटर में वीजीए केबल लगाते हो, तो सीपीयू और मॉनिटर में वीजीए केबल लगाने से पहले आपका जो एल, जो पैरेलल जो पोर्ट का जो डोंगल है या एलपीटी पोर्ट का जो डोंगल है वो उसमें लगता है, ठीक है। अब इस इस टाइप का होता है जिसमें आप सबसे पहले इस इसे सीपीयू में लगाओगे, सीपीयू में सेट करने के बाद में उसमें जो आप डोंगल है उसमें आप वीजीए केबल लगाओगे, ठीक है। तो यह चीज़ आप दो तरह के डोंगल मान सकते हो, एक आपका यूएसबी टाइप का होता है और एक आपका एलपीटी या पैरेलल पोर्ट पैरेलल टाइप का आप का जो डोंगल डोंगल होता है, ठीक है।
अब ये डोंगल कितने सालों तक चलेंगे, ये कब तक ख़त्म हो जाएंगे, कब तक ख़त्म हो, हो जाएंगे या फिर कब कभी ख़त्म होंगे या नहीं होंगे, तो ये चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो दोस्तों आजकल फ़िलहाल क्या होता है कि जो डोंगल है उनकी जगह जो स्मार्ट कार्ड है वो भी आने लग गए। अब स्मार्ट कार्ड क्या होता है, स्मार्ट कार्ड जैसे कि आपका एटीएम कार्ड हो गया, आपका क्रेडिट कार्ड हो गया। अगर आपको एटीएम से पैसे निकालने हैं तो आप क्या करोगे, उसमें अपना जो कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है या फिर डेबिट कार्ड है, आप उसमें एटीएम जो एटीएम है, एटीएम मशीन है, उसमें आप डालोगे। डालने के बाद में आप अपने पिन लगाओगे और उसके बाद में आपके पैसे निकल जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से आजकल क्या होता है कि सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर जब कोई बड़े सॉफ्टवेयर लोग बनाते हैं या डेवलपर लोग बनाते हैं तो वो क्या करते हैं, स्मार्ट कार्ड का यूज़ करते हैं कि आप जैसे स्मार्ट कार्ड यूज़ करोगे, अब उसके साथ में वो स्मार्ट कार्ड को इंसर्ट करने वाली मशीन भी देते हैं, ठीक है, सॉफ्टवेयर के साथ में। तो वो अब अगर इतना कुछ दे रहे साथ में तो सॉफ्टवेयर बहुत महंगा होगा। तो स्मार्ट कार्ड से क्या होगा कि जैसे आप उस मशीन में स्मार्ट कार्ड इंसर्ट करोगे उसके बाद तुरंत उसके बाद सॉफ्टवेयर आपका चल जाएगा। लेकिन आप बात करोगे कि भाई ये डोंगल कितने सालों तक चलेंगे, ठीक है, तो ये आप जो डोंगल की बात कर रहे हो, डोंगल अगले बीस या बीस या पच्चीस सालों तक ये आपके चलेंगे, ठीक है। अभी बहुत सारे पुराने सॉफ्टवेयर जो डोंगल पे चलते हैं, नए सॉफ्टवेयर है वो भी डोंगल पे चलते हैं, क्योंकि आपको पता है कि डोंगल जो डोंगल हर हर जो हर किस्म के हर टाइप के आते हैं और हर कोई बंदा जो स्मार्ट कार्ड है उसका यूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि डोंगल स्मार्ट कार्ड से बहुत सस्ते आते हैं। और अगर डोंगल यूज़ कर रहे हैं और स्मार्ट कार्ड हर सॉफ्टवेयर के लिए नहीं बने हुए, वो बहुत कम जो रेयर सॉफ्टवेयर उनके लिए ही बने हुए, उनके उन पे उनके ऊपर ही वो जो काम करते हैं, ठीक है। लेकिन डोंगल आपके हर एक सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं, जिस सॉफ्टवेयर को आपको सिक्योर करना है उस हर एक सॉफ्टवेयर पे ये डोंगल काम करते हैं। तो ये चीज़ भी आप समझ गए होंगे। उसके बाद में डोंगल कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो दोस्तों डोंगल बहुत सारे प्रकार के, मैंने सबसे पहले आपका मेन टाइप बताया। डोंगल दो दो टाइप के होते हैं, आपका एक आपका होता है यूएसबी टाइप, एक होता है आपका पैरेलल या एलपीटी टाइप, ठीक है। उसके बाद में जो अब इनके भी टाइप है, जैसे कि आपका हास्प हो गया, रॉकी फोर एनडी हो गया, रॉकी टू हो गया, रॉकी फोर स्मार्ट हो गया, उसके बाद वीबू की हो गया, वीबू बॉक्स हो गया, और आपका जो वीबू कोड मीटर हो गया, हास्प हो गया, सेंटिनेल हो गया, ठीक है, अलादीन हार्ड लॉक हो गया। तो ये सारे डोंगल हैं, सारे डोंगल के टाइप है। इनका मैं आपको अलग वीडियो बना के दूंगा, क्योंकि अभी मैं इतना समझाऊंगा आप भूल जाओगे, आपको पता नहीं कि भाई ने क्या समझाया और हमने क्या जाना। तो इसीलिए मैं एक बेसिक जो डोंगल का जो इंट्रोडक्शन है वो आपको मैंने यहाँ पे करवाया। इसके साथ मैं ना मैं यहाँ पे लगातार वीडियो अपलोड करूँगा डोंगल के बारे में, और डोंगल आप किस तरह से रिवर्स कर सकते हो। हाँ, ये क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है कि क्या हम डोंगल को जो हार्डवेयर की है उसको हम बाईपास कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने अभी तक जितना reverse engineering सीखा है, ठीक है, आपने जितना क्रैकिंग सीखा है उससे अलग है ये Dongle Reverse Engineering और उससे बहुत ज़्यादा इजी है, ठीक है। आप इसको बहुत ही इजी तरीके से रिवर्स कर सकते हो। अब ये किस तरह से काम करता है डोंगल, आप किस तरह से रिवर्स कर सकते हो, बाईपास कर सकते हो, इसका मैं आपको वीडियो, अ, इसी वीडियो पे, इसी चैनल पे आ जाएगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये किस तरह से आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है, बहुत लंबा वीडियो हो गया और आपका दिन शुभ हो और आप इसको जानें, इंटरनेट पर सर्च करें और मेरे से अगर इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो आप चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों।